Hello friends, तो आज हम लोग दिखेंगे statistics book का class 12 का chapter number 1, index number 12 marks का chapter मैं आगे भी आपको बोच चुपा हूँ आगे की lectures में और आगे की lecture में मैंने आपको 2 method करा दी थी things based and a chain based उसके बाद उसके अलावास का हमने conversation भी दिखा था आज की जो मेरी method है, वो method है मेरी weighted average और weighted average को दूसरे नाम से family budget भी कहा जाता है यानि अगर आपको exam के अंदर, board के अंदर पुछा हुआ sum है कि family budget matter से calculate करिए तो भी आपको क्या समझना है कि वो weighted average का ही sum है तो चले पहले हम लो इसका formula आपको बता दू मैं आपको तो formula है इसका i equal to sigma iw divided by sigma w जहां पर w equal to weight and i equal to index number लेंगे मैंने दूसरी भी चीज़ें आप में मेंशन करें हुए अगर आपको sum के अंदर iw ना दिया हो तो भी आप कैसे calculate कर सकते है i equal to formula है हमारा P1 divided by P0 into 100 और w अगर ना दिया हो तो P0 into Q0 करकी भी आप निकाल सकते हैं चलिए तो मैं चलता हूँ first number का sum है हमारे यहां पर एकसे इसके अंदर आपको 1.3 के अंदर एक first number का sum दिखाई देगा उसके अंदर आपको sum के अंदर दिया हुए यह weight दिया हुआ है और price पर index दिया हुए है तो weight को जैसे कि मैंने आपको बोला यहां पर आपको value दिया हुए यह direct 5 10 10 30 20 25 और price पर index के अंदर आपको 290 315 280 300 315 320 ऐसा दिया हुआ है सिर्फ हमें क्या निकालना है यहां पर IW में किस्तर से निकालूँगा आपको ID आई गया हुआ 5 into 290 I got 1450 10 into 315 I got 3150 10 into 280 I got 2800 30 into 300 I got 9000 20 into 315 I got 6300 and 20 into 320 I got 8000 after that आप क्या करेंगे IW का total करेंगे 30700 और sigma W का total करेंगे 100 मेरा पर्वला क्या है I equal to sigma IW divided by sigma W so IW कितना आगे थे मेरा 30700 divided by मेरा sigma W कितना आजाएगा 100 so I got 307 पर अगर यह exam के अंदर आपको 3 marks में sum पूछे जाते हैं अब 3 marks में आपको पूछा हुआ है पर अगर आप यहां पर मैंने statement mention करी हुई है अगर आप यह नहीं लिखते हैं तो आपको exam के अंदर पूरे mark मिलेंगे नहीं आप सिर्फ कितने mark gain कर पाएंगे only for 2 marks पर आप पुरे इस तर हमें कब लिखना है यह statement तो आपने जब sum पढ़ा हुआ तो sum के अंदर आपको एक line दी हुई थी interpretation के sum को करने के बाद आपको सका interpretation भी करना हैं तो interpretation किस sense में होता है दो ही sense में होता है या तो increase या तो decrease अगर value 100 से ज़धा आ रही है तो increase होगा 100 से काम आ रही है तो very decrease होगा अब यहाला पर 2 0 7% कैसे आया है तो मैं 100 से मेरी value कितने ज़दा आ यह 307 यह नहीं 100 से मैं कितना आगे जा रहा हूं 307 सो 307 को मैं 100 में से माइनस करूँ और सो आई गाट 207 यानि इतना परसन मेरी वैल्यू क्या हो रही है इंक्रीज हो रही है क्लियर है चलिए इसी तरह का मेरा दूसरा सम है यहां पर पर मुझे आई नहीं इंडेक्स नमबर नहीं दिया हुए पर एक चीज़ आपको दियो ही है प्राइज ऑफ 2014 और आपको मैंने आगे भी बोला हुआ है आगे की लेक्चर में भी कि जो भी करन्ट यह होता है उसको हम आलवेस क्या लेते हैं और जो बेस यह होता है उसको हम क्य चलिए तो W तो मुझे मिला हुआ है अब मुझे आई निकालना है तो आई के लिए मेरे पास अगेन फॉर्मिला था मैंने जैसा कि आपको फॉर्मिला बताया हुआ था कि अगर आपको आई ना दिया तो आप P1 डिवाइड बाइ P0 इन्टु हंड़ेड करके निकाल सकते है हैं सो यहां पर मैंने यह करा हुआ है फर्स बन कितना मेरा 24 डिवाइड बाइ 30 इन्टु हंड़ेड सो आई गौट 80 24 डिवाइड बाइ 20 इन्टु हंड़े आई गौट 120 70 डिवाइड बाइ 50 इन्टु हंड़ेड आई गौट 140 डिवाइड बाइ 32 इन्टु हंड़ेड आई आपको लग रहा है तो आपको लग रहा है अपको आपको क्लियर होगा यहीं आपर सम्सक्राइब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करना है तो कितना परसंट ज्यादा इंक्रीज हो रहा है इंक्रीज हो रहा है चलिए अब तिसरे डाइक पस्ता है जिसके नहीं मुझे पस्ता है जिसके अंदर के अंदर को टांट को डिखाई देखाहे जिसके नमomena पर दियाो है तो और प्राइज को आपको समक्राइब यहां डिया हुआ है तो यह दोने जो मेरी है यहां पर यहां पर यहां पर यह दोने कौन सी वैल्यू मेरी 2010 की यह 2010 की जो दोने वैल्यू उनको लिए हुआ है 00 यानि यह quantity यानि Q0 यह प्राइस यानि पी जिरो और जो यह डिटा यह यह मेरी जो प्राइस है वो कौनसे यह की 2014 की है यह मेरा current year है और यह मेरा base year है तो base year को हम लोग always 0 लेंगे और current year को हम लोग क्या लेंगे 1 लेंगे चलिए तो यहां भी मैंने answer कर दिया तीनों की value जैसी थी 60, 40, 15, 25, 15, 32 यहां तो मुझे sum के अंदर value दी हुई है चलिए अब मैं क्या करूँगा आगे आई ही निकालूँगा तो आई के लिए में पास formula है P1 divided by P0 यहांनी 18 divided by 15 into 100, 120, 40 divided by 32 into 100, 125, 14 divided by 12 into 100, 116.67, and 70 divided by 50 into 100, I got 140 ऐसे W के लिए मेरे पास formula है P0 into Q0 मैं P0 into Q0 करूँगा यहांनी 60 into 15, I got 900, then 40 into 32, 1280, 15 into 12, 180, and 25 into 50, I got 1250, and last column तो हमको जो पता ही है I into W, और मेरे पास I भी आगया है, मेरे पास W भी आगया है, so 120 into 900, 1,8000, 125 into 1280, 1,60, 116.67 into 180, I got 21,000.6, and 140 into 1250, I got 1,75,000 और लास्ट में जब मैंने टोटल जाला तो I got whole like 64,000.6, और मेरा W का टोटल आ रहा है, 3610, so मैं यहां पर जब formula में mention करूँगा, तो I equal to मेरा formula आ जाएगा, sigma IW divided by sigma W, मैं divide करूँगा, I got 128.53, so इसके अंदर भी हमको interpretation देना है, कि कितना percent increase हो रहा है, तो 100 के उपर कितनी value जाता हो रही है, 28.53, उतना percent क्या हो रहा हो है, increase हो रहा हो, ओके, चलिए, अब हम लोग एक और sum देख लेता है, जो paragraph के अंदर जनरली sum पूछा जाता है, section D के अंदर आपको sum number 7 दिया हुआ है, जिसके अंदर आपको 5 चीजों की value दी होई है, पर आप आपको खाली just ऐसा दिया है कि one पहले में 50 percent increase हो रहा है, second में 90 percent increase हो रहा है, third में one one zero percent increase हो रहा है, third के अंदर five percent decrease हो रहा है, fifth के आणर two percent decrease हो रहा है, okay, então increase हो रहा है, 100 में मैंने plus करा दो one fifty आ गया, और जबकि आपको वेटे तो आपको दिया हुआ है ratio में 5 to 4 to 3 to 2 to 1 clear है तो यह सम्भी 3 marks में आपको पूछी जाते हैं इस तरह के यानि आपको i और w मैंने दोने ही या फिर दे दिया अब तो आगे i into w करके formula में value put up करके आप answer निकाल सकते हैं चलिए इसी तरह का board में बहुत बार पुछा हो question है 3 marks के अंदर एक बहुत ही अच्छा समय सेक्शन एक के अंदर आपको 6 नमर का question दिया हुआ है वहाँ पे कुछ 5 आइटम्स दी हुई है आपको wheat rice बाजरी, oil and ghee उसमें आपको दिया हुआ है कि wheat की जो price 70% increase हो रही है rice की 40% बाजरी की 25% decrease हो रही है oil की 40% increase हो रही है और ghee की जो price 5% decrease हो रही है तो increase decrease हो मैं आपको आगे बताया हूँ यहाँ पे wheat increase हो रहा है कितना 70% so I got 100 plus 70 170 rice 40% increase हो रहा है so I got 140 बाजरी के अंदर 25% decrease हो रहा है so I got 100-25 I got 75 oil के अंदर वापस 40% increase हो रहा है so I got 140 और ghee की आइटम 5% decrease हो रही है so I got 95 चलिए इसी तरब अब importance की बात करते है तो w w in the sense weightage अब वो weightage मैंने कैसा निकाला हुआ हूए हम यह oil और जो oil or rice है उनका जो price है ना वो घी की comparison में क्या है two time और three time दिया हुआ है तो इसके अंदर common कौन है घी है तो घी को मैंने क्या suppose करा one ले लिया तो rice क्या मिल गया उसका double तो rice double कितना हो गया one का double क्या हो जाएगा two इससे तरह oil क्या है घी का कितना है three time है तो oil की value क्या आ गई three आ गई ओके चलिए और आगे आपको इस तरह दिया हुआ है कि wheat और जो बाजरी है उन दोने की price क्या है rice की comparison में क्या है double है तो rice की price मेरे two थी तो मेरा wheat और बाजरी क्या जाएगा उसका double यानि कितना आजएगा four और four आजएगा क्योंकि two two is a four यानि हो मेरा क्या जा है यह पूरी मैथड आपको बहुत ही अच्छे विए में clear हो चुकी होगी अगर इसके कोई भी doubts हो तो आप मुझे कभी भी पूछ सकते हैं मेरे comment box में भी आप मुझे comment करके भी आपके doubt क्लियर कर सकते हैं बाकि weighted average के अंदर जितने भी methods थी बहुर के अंदर जो भी आने ला